पुलिस ने नौकरी लगवाने के नाम पर ठगी करने वाले को गरफदार किया है। चिरौली थाना बरहन ने घर आकर डाग विभाग में नौकरी लगवाने के नाम पर एक लाक रुपए और फोटो ले लिये इन दोरों ने स्ट्रक्षिरिक प्रमार पत्रों की मूल प्रतियों को ले लिया था जिसके बाद 11 दिसंबर 2020 को चार लाक रुपए और एक नुक्ती पत्र भी दे दिया जब जानकरी कीगी तो ये नुक्ती पत्र फरजी निकला इस मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दिया और अब एक आरोपी मॉंटू कुमार पत्र शीराम निवासी गली नमर आठ टेड़ी बगिया थाना ट्रांस यमना जिला आग्रा को गिरफतार कर लिया उस पर पहले से ही मुकदमा दर्ज है पुलिस सदेचक हात्रस मौदर के नेदर साहब सार फरार हुआ बांचित अपरादियों के खिलाब चलाए जा रहे अव्यान के किरम में मुकदमा अपरा संक्या 14 बटे 22 में बांचित अवित मौंटू को साधाबाद पुलिस द्वारा ग्रफदार किया गया जो डांग विवाब में फरजी निर्टी पत्र देकर लोगों से ठगी का काम करता था जर्फदारी के संबन में अग्धिक कारवाई की जा रही है